चिकन लिया है उसके साथ में लिया है 400 ग्राम करीब प्याज और 12-15 रहसं की एक चमच हल्दी है एक छोटा चमच लाल मिट्स पाउडर है गराब मसाला एक छोटा चमच नमक स्वादर साथ और मैंने इसके साथ एड़ किया है देड़ चमच करीब चिकन मसाला और धनिया चार चोटी लाइची एक बड़ी लाइची चार से पांच मैंने लॉंग लिए और एक टी स्पून मैंने काली मिर्च लिए मैंने प्याज ली थी उसका मैंने पिस्ट बना लिया है और उसके साथ में दो से तीन प्याज का मैंने चौप करके रख लिया है चड़के के लिए जोगने के लिए 3 टेबलेस्पून करीं इसमें कड़वा तेल डाला है और मैं इसमें बढ़ानूंगी नमक जिसकी विज़से तेल के कड़वा पंजोंगी दूर हो जाता है अब मैं इसको गरम होने दूंगी जब तो धूँआ नहीं आ जाता उसके बाद मैं बाकी मसाले इसमें एड करूँगी अब मैं तेल करभ हो चुका है धूब भी दूंगा निकरने लगा है और इसमें एड करूँगी चार-पांस तेज पक्ता इलाईची यह जो मैंने खड़े मसाले रख ते यह मसाले इसमें एड करूँगी इसके बाद चटकने के बाद मैं इसमें प्याज एट करूँगी और इसको बनका वलाबी होने से घूलूँगी अब मैं ये जो सुखे मसाले हैं इनकी सबका मिलाके गोल बनता करूँगी जिसे की मसाले अथे से फूल ना है और सब्जी में इसका केस्ट बढ़िया है अब इस तरीके से मसाला गोलने से अच्छे से मसाला फूल राता उसका टेस्ट इबापड़ी आता है आपनों ट्राइट करके देखेगा अब जो मैंने चॉप प्यास लिया था उसको मैं इसमे फ्राइब ब्राउन फ्राइ करूँगी उसके और उसका पेस्ट बनाएक तम मैं मुर्गे में आट करूँगी अब मैंने इस प्यास को हलका गुलावी होने तक घून लिया है अब मैं इसको ठंडा करूँगी उसके बाद मैं इसका पेस्ट बनाऊंगी मिक्सिंगे अब यह देखें प्यास जो है वो लाइट ब्राउन हो गया है अब हम इसमें जो भोल के मसाला रखा था आज इसमें वह आट करेंगे और इसको एक से दो मिनट के बूलेंगे शिलो आज पे जब इसमें तेल आज जाएगा उसके बाद हम पीसा हुआ ब्राउन प्यास डाले करेंगे और उसके बाद हम चिकन को इसमें एट करेंगे अधेकी मसाला जो है अच्छे से भून चुका है और इसमें तेल अलग दिखाई देने लगा है है् हब दिखीक है अब जो इच्छे से मूं चुका है काफी साथ और भून भी दिया आए बानी कम वी हो गया है अब यह में具 प्यास को द्राउन किया था उसके प्लेशों करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके साथ ही साथ इसमें हम ये चिकेल मसाला और नमक को भी आड़ कर देंगे और फिर हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे 1-5 मिनूर्ट जिससे कि यह आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए और एक से टेड़ मिनल बुनने के बाद में थोड़ा सा पानी डालके हम इसमें सिखी मार देंगे यह देखिए हमारा चिकन बुनके त्यार हो गया है इसमें बढ़िया सा कलर आया है अब हम इसे धनिये से गार्निश करेंगे और इसको हम नान या रोटी या चावल किसी के कई एग मना के बहुत के बात गज और जो एगिए।